हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel school tuition Guruji में। आज हम बात करेंगे Worksheet 10 की, जो कि 28 अक्टूबर के लिए जारी की गई है। Class 6 की English subject से रिलेटेड Worksheet है। यहाँ बच्चे अपना नाम लिखेंगे और यहाँ अपने क्लास टीचर का नाम लिखेंगे। जब हम Worksheet को ध्यान से देखेंगे तो हम पाएंगे कि ये आपकी ग्रामर सब्जेक्ट से रिलेटेड, यानी कि आपके ग्रामर सब्जेक्ट जो English का ग्रामर पार्ट है उससे रिलेटेड Worksheet है और इसमें हम पढ़ेंगे नाउन्स के बारे में बच्चों। तो कुछ हद तक ये एक्टिविटी बेस्ड Worksheet भी है जिसमें हम कुछ नया जानने की कोशिश करेंगे। तो आइए ज़रा देखते हैं कि नाउन के बारे में आपको क्या जानने की या बताने की कोशिश कर रही है Worksheet. पहला है question number 1, circle the names of the following. पहला है things we see on the road, तो वह चीज़ें जो हमें रोड पे दिखाई देती हैं। तो नाम दिए हुए इसने कार, कॉम्ब, स्कूटर, ब्रेड, यानी कि कार, कॉम्ब यानी कंघा, स्कूटर यानी स्कूटर जो होता है, ब्रेड यानी खाने की चीज़। तो हमें कार और स्कूटर हमें रोड पे मिलते हैं। ठीक है बच्चों। अगला है बी, थिंग्स वी यूज, वह वस्तुएं जो हम यूज करते हैं। क्या कह दिए हैं? टूथब्रश, बर्ड, कॉम्ब, लाइब्रेरी। तो इसमें से हम कौन-कौन सी चीज़ें यूज करते हैं बच्चों? टूथब्रश, बर्ड को हम यूज नहीं करते तो इसे ऐसे क्रॉस लगा देंगे। कॉम्ब यानी कंघा और लाइब्रेरी, लाइब्रेरी में हम जाके किताबें पढ़ते हैं ना बहुत से बच्चे। तो इसमें एक ये हो गया कि टूथब्रश, कॉम्ब, लाइब्रेरी हम यूज करते हैं। फिर है things we eat and drink, वह चीज़ें जो हम खाते और पीते हैं। तो इसमें है ब्रेड, चेयर, टेबल और वेजिटेबल। तो कौन-कौन सी चीज़ें हम खाते हैं बच्चों? ब्रेड और वेजिटेबल हम खाते हैं, और चेयर और टेबल को नहीं खाते, उस पर बल्कि बैठ के हम खाने को खाते हैं। ठीक है ना। अगला है थिंग्स इन द पार्क। तो बहुत सी चीज़ें जो पार्क में मिलती हैं उनके बारे में है। अब इसमें स्विंग्स है, ट्रीज है, ग्लास है, शूज़ है। तो स्विंग्स एक तरह का झूला टाइप का होता है वो, और ट्री, ये दो चीज़ें हमें पार्क में मिलती हैं बच्चों। ठीक है। आगे क्या कहता है, the word we circle in the above question refer to any person, place, animal और thing. They do not refer to a particular person, place, animal और थिंग। क्या कह रहा है ये कि जो हमने ऊपर सर्कल किए हैं वो किसे रेफर करते हैं? किसी भी पर्सन, प्लेस, एनिमल और थिंग को रेफर करते हैं, बल्कि ना कि एक किसी पर्टिकुलर प्लेस, पर्सन, एनिमल और थिंग को। For instance car, bread, trees and comb, these nouns are are common nouns. तो इसी वजह से इस तरह की चीज़ों को हम क्या कहते हैं बच्चों, इस तरह की चीज़ों को हम कहते हैं कॉमन नाउन, क्योंकि ये पर्टिकुलर किसी पर्टिकुलर पर्सन, प्लेस, एनिमल और थिंग को रेफर नहीं करते, बल्कि बहुत सारे पर्सन, प्लेस और एनिमल्स और थिंग्स को रेफर करते हैं बच्चों। ठीक है, चलिए तो अब आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन नंबर टू है, match the common nouns to make a pair of word which go together. तो अब क्या करना है आपको, मैच करना है पेयर ऑफ वर्ड्स को जो कि एक साथ यूज होते हैं या बोले जाते हैं, कॉलम ए से कॉलम बी में। तो सबसे पहला है बैट। बैट के साथ क्या होती है बच्चों, बॉल, है ना, तो बैट के साथ बॉल हो गई। फिर है फादर, फादर और मदर हम बोलते हैं ना एक साथ, फादर मदर, ठीक है बच्चों। फिर है पेपर, पेपर के साथ होती है हमारी पेंसिल, ठीक है, पेपर और पेंसिल हो गई। फिर है लॉक, लॉक के साथ क्या होता है, की, यानी ताले के साथ की, यानी चाबी, ठीक है बच्चों। अब आगे क्या है, question number three, give a name to the following. क्या करना है आपको, एक नाम देना है ये इसमें क्वेश्चन में जो वर्ड्स आपको दिए हुए हैं उनके बारे में बोलता बताना है एक वर्ड में, एक तरह से ये समझ लीजिए। फिर है सबसे पहला है the country you live in, तो कंट्री जिसमें हम रहते हैं उसका नाम है इंडिया, है ना। फिर है the name of this month, तो इस मंथ का नेम क्या है, अक्टूबर, ठीक है बच्चों। फिर है डे बिफोर सैटरडे, तो सैटरडे से पहले कौन सा दिन आता है बच्चों, सैटरडे से पहले आता है फ्राइडे, ठीक है। फिर है ने, the name of a holy river, तो होली रिवर क्या है, गंगा, होली रिवर है गंगा। फिर है the name of your school, तो बच्चों आपके स्कूल का क्या नाम है ये आप ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। तो यहाँ पे आपको अपने स्कूल का नाम लिखना है, जैसे कि किसी भी बच्चे का स्कूल का नाम हो सकता है government boys senior secondary school, government किसी का हो सकता है गवर्नमेंट बॉयज सेकेंडरी स्कूल, किसी का हो सकता है government girls senior secondary school, किसी बच्चे का हो सकता है गवर्नमेंट गर्ल्स सेकेंडरी स्कूल, किसी का हो सकता है सर्वोदय बाल विद्यालय, किसी का हो सकता है सर्वोदय कन्या विद्यालय। तो इस तरह से का ये नाम हो सकते हैं। तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपके स्कूल का नाम बच्चों क्या है। चलिए, तो अब इसके बारे में क्या कह रहा है ये? ये कहता है when we refer to a particular person, place, animal or thing, we use this their special name such as Delhi or the Ganga. These special names are called proper noun. Thus the special word we used in the our question are proper noun. तो क्या हो बच्चों, ये क्या बता रहा है? ऊपर हमने पढ़ा था common noun. Common noun general way में यूज करते हैं। अब आया क्या पढ़ा हमने? Proper noun. प्रॉपर नाउन किस लिए? एक पर्टिकुलर पर्सन, प्लेस, एनिमल और थिंग के लिए यूज होता है। जैसे कि दिल्ली या गंगा का नाम, या अक्टूबर मंथ का नाम, या डे में फ्राइडे का नाम, या कंट्री का नाम। इस तरह की चीज़ों को हम प्रॉपर नाउन में यूज़ करते हैं। तो और एक चीज़ क्या बता रहा है, रिमेंबर में a proper noun always begin with a capital letter. और प्रॉपर नाउन हर हाल में कैपिटल लेटर से शुरू होगा बच्चों, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं Worksheet में बच्चों, आगे देखते हैं क्या कहता है ये। आगे कहता है ये, read the sentence, write the nouns in bold letter under common और प्रॉपर नाउन। तो जो सेंटेंस है उसमें बोल्ड्स में कुछ चीजें दी हुई हैं आपको, उसे कॉमन और प्रॉपर नाउन में आपको नीचे दी गई टेबल में लिखना है बच्चों, ठीक है बच्चों। चलिए तो देखते हैं इसे, करते हैं इसे। चलिए, रानी क्या है बच्चों? रानी प्रॉपर नाउन है और केक कॉमन नाउन है, ठीक है। फिर अमन, रमन और अमृत, अमित, ये क्या है? ये प्रॉपर नाउन है। फुटबॉल कॉमन नाउन है और पार्क भी कॉमन नाउन है बच्चों, ठीक है। अब ताजमहल क्या है? प्रॉपर नाउन है और आगरा क्या है? ये भी एक तरह से प्रॉपर नाउन ही है बच्चों। फिर है कै, कैट और डोर। तो कैट क्या है? प्रॉपर नाउन है और डोर कॉमन नाउन है बच्चों, ठीक है।
फिर है सीता और लैपटॉप, तो सीता यहाँ पे प्रॉपर नाउन है और लैपटॉप कॉमन नाउन है। फिर है टॉमी और डॉग, ठीक है बच्चों, टॉमी क्या है? प्रॉपर नाउन है क्योंकि उस कुत्ते का नाम है बच्चों, ये डॉग का नाम है, और डॉग क्या है? कॉमन नाउन है। ठीक है बच्चों, ये तो हमने कॉमन नाउन और प्रॉपर नाउन में डिफरेंस किया बच्चों। तो यहाँ पे आपकी Worksheet होगी बच्चों कंप्लीट और वीडियो भी। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें बच्चों। Thank you.